नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं इस संपादकीय से जिसका शीर्षक है थ्रेट और ट्रीट। इस संपादकीय को लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय जीएस पेपर टू के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है आरसीईपी, मतलब रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप या क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक साझेदारी। तो मामला यह है कि 15 नवंबर को आरसीईपी वास्तविक रूप में अपने अस्तित्व में आया, जब 15 देशों ने, इन 15 देशों में कौन-कौन शामिल हैं, तो आसियान के 10 देश और चीन, जापान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और साउथ कोरिया। तो इन 15 देशों ने जब इस पर हस्ताक्षर किया, वहीं अगर भारत भी इस पर हस्ताक्षर करता तो फिर कुल देशों की संख्या 15 की बजाय 16 होती, परंतु भारत पिछले वर्ष आरसीईपी की वार्ता प्रक्रिया से बाहर हो गया। भारत क्यों बाहर हुआ, इसके कारण को हम बाद में देखेंगे। आरसीईपी का उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि हस्ताक्षर में शामिल जो देश हैं, इन देशों के मध्य वस्तु एवं सेवा की पहुंच का विस्तार करना, मतलब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट। क्या होता है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट? तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का मतलब है कि टैरिफ या सीमा शुल्क की या तो समाप्ति या जो सीमा शुल्क की दर होती है उसको कम करना। वहीं दूसरा क्वांटिटेटिव रिस्ट्रिक्शंस की समाप्ति, मतलब परिमाणात्मक प्रतिबंध है उसको समाप्त करना है। यह क्या होता है? तो देखिए, इसके अंतर्गत वस्तु या सेवा के आयात पर एक निश्चित मात्रा के पश्चात किसी देश के द्वारा रोक लगा दी जाती है। और तीसरा, नॉन टैरिफ बैरियर्स की समाप्ति। इसका क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ है कि वस्तु और सेवा के आयात पर विभिन्न कारणों जैसे पर्यावरणीय, बाल अधिकार, सुरक्षा आदि के आधार पर प्रतिबंध लगाना। तो एफटीए के अंतर्गत हमने यहां पर क्या देखा कि टैरिफ की समाप्ति हो जाती है, क्वांटिटेटिव रिस्ट्रिक्शंस की समाप्ति हो जाती है और नॉन टैरिफ बैरियर्स की भी समाप्ति हो जाती है। अब अगर हम बात करें आरसीईपी के आकार की, तो आरसीईपी में जो शामिल देश हैं तो वहां पर वैश्विक जनसंख्या का एक तिहाई आबादी है वह रहती है। और आरसीईपी में जो शामिल देश हैं, अगर उनके जीडीपी के आकार की बात करें तो वैश्विक जीडीपी का 30% हिस्सा इन देशों का है। अब हम बात करते हैं भारत एवं आरसीईपी के संबंधों की, मतलब ये कि भारत पिछले वर्ष आरसीईपी की वार्ता प्रक्रिया से बाहर क्यों निकला। तो देखिए, 2013 ईस्वी से भारत आरसीईपी की वार्ता प्रक्रिया में शामिल रहा है, परंतु 2019 के नवंबर माह में भारत आरसीईपी से अलग हो गया, जिसका कारण क्या है जरा वो देखिए। कारण है भारत घरेलू कृषि एवं डेयरी उत्पाद को आरसीईपी में शामिल अन्य देशों, खासकर न्यूजीलैंड के डेयरी उत्पाद से सुरक्षा दिलाना चाहता था और इसके लिए इन उत्पादों पर निम्न सीमा शुल्क के पक्ष में नहीं था। इसी मुद्दे पर आरसीईपी के अन्य देशों के साथ भारत की बात नहीं बनी। वहीं दूसरा कारण है रूल ऑफ ओरिजिन। तो रूल ऑफ ओरिजिन क्या है? तो वस्तु का निर्माण मुख्य रूप से किस देश में हुआ है यह कहलाता है रूल ऑफ ओरिजिन। और रूल ऑफ ओरिजिन पर जो भारत की चिंता है वह चिंता है चीन के संदर्भ में, क्योंकि चीन अपने उत्पाद को सीधे भारत में भेजने की बजाय वियतनाम जैसे देशों, जिसके साथ भारत का आयातित वस्तु पर निम्न दर पर सीमा शुल्क समझौता है, के माध्यम से भेजता है। और जो तीसरा कारण है वह तीसरा कारण है सेवा क्षेत्र को प्रमुखता देना, मतलब भारतीय सेवा क्षेत्र को प्रमुखता देना और सेवा सहित मानव पूंजी के निर्बाध आवागमन की भी बात भारत ने आरसीईपी के जो पहले वार्ता होती थी उसमें अपनी बात रखी थी, परंतु भारत के द्वारा उठाए गए इन मुद्दों पर आरसीईपी के देशों ने कोई विशेष ध्यान नहीं दिया था। इसी को देखते हुए भारत ने खुद को आरसीईपी वार्ता से अलग कर दिया। अब आरसीईपी के संबंध में सरकार की अगर प्रतिक्रिया की हम बात करें तो दो प्रकार की प्रतिक्रिया रही है। क्या? पहली प्रतिक्रिया यह रही है कि यूरोपियन यूनियन और अमेरिका के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भारत करे, क्योंकि इनका यह मानना है कि यह भारत के पक्ष में रहेगा। और दूसरी प्रतिक्रिया यह रही है कि आरसीईपी के माध्यम से चीन अपने उत्पाद को भारत में आसानी से पहुंचा देगा और परिणाम यह होगा कि इससे स्थानीय उद्योगों को नुकसान होगा। यह जो प्रतिक्रियाएं बताई जा रही है और खासकर चीन के संदर्भ में जो बताई जा रही है, तो अगर इस स्थिति का हम आकलन करें तो आकलन करने के लिए हमारे पास कुछ आधार हैं। पहला आधार है आर्थिक सर्वेक्षण। हालिया आर्थिक सर्वेक्षण में उन्नीस सौ तिरानवे से 2018 की अवधि के व्यापार का जिक्र है, जिसमें यह बताया गया है कि भारत के वस्तु व्यापार निर्यात की स्थिति जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है उसके संदर्भ में कैसी रही है। तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के संदर्भ में भारत के वस्तु व्यापार निर्यात में प्रतिवर्ष 13.4% की वृद्धि देखी गई है। वहीं अगर हम आयात की बात करें तो आयात में इसी अवधि में 12.7% प्रतिवर्ष की वृद्धि देखी गई है। दूसरा आधार लेते हैं जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के अध्ययन की। तो इस अध्ययन में 2007 से 2018 की अवधि को शामिल किया गया और इस अध्ययन में यह बताया गया कि भारत का व्यापार घाटा आसियान देशों के साथ इस अवधि में घटा है, मतलब उसमें गिरावट देखी गई है। वह कैसे? वह इस तरीके से कि जो व्यापार घाटा पहले 9.6% था वह घटकर कितना हुआ? 6.6%। और अगर द्विपक्षीय समझौते की बात करें तो द्विपक्षीय समझौते जैसे जापान और कोरिया जैसे देशों के साथ, तो द्विपक्षीय समझौते में भी भारत के व्यापार घाटे में कमी देखी गई है, जो 12.6% से गिरकर कितना हुआ? 7.5%। हां, अगर हम तीसरे आधार की बात करें तो यह सही है कि चीन के साथ जो भारत का व्यापार घाटा है, तो आरसीईपी में जितने भी देश शामिल हैं उनको अगर हम एक तरफ रख दें और उसमें चीन को वहां से हटा दें तो चीन के साथ व्यापार घाटा भारत का ज्यादा रहेगा अगर सभी आरसीईपी देशों के साथ हम उसके घाटे की बात करें जिसमें चीन शामिल नहीं है। अब ये कि क्या व्यापार घाटा गलत होता है, तो आर्थिक विश्लेषकों का कहना है कि हमेशा व्यापार घाटा गलत नहीं होता है। वह कैसे? वह इस तरीके से कि अगर व्यापार घाटे के अंतर्गत आयात करवाया जाता है सस्ती मध्यवर्ती वस्तुओं का, जिसका बाद में मूल्यवर्धन कराया जाता है, और मूल्यवर्धन करने के बाद जो अंतिम उत्पाद होता है उस अंतिम उत्पाद के द्वारा ना केवल घरेलू आवश्यकता की पूर्ति की जाती है, बल्कि एक समय के पश्चात जब अधिशेष उत्पादन होता है तो फिर इस अधिशेष उत्पादित वस्तु का निर्यात कराया जाता है। तो भारत के संदर्भ में व्यापार घाटा मुख्य मुद्दा नहीं है, मुख्य मुद्दा दो हैं। वो कौन? पहला निम्न प्रतिस्पर्धात्मक क्षमता और दूसरा प्रतिस्पर्धा में कमी। तो बात करते हैं निम्न प्रतिस्पर्धात्मक क्षमता की। इसके उदाहरण देखिए क्या है कि अंतिम 20 वर्षों में भारत के निर्यात में कितने की वृद्धि हुई है? 9 गुनी वृद्धि हुई है। जबकि चीन के निर्यात में कितनी वृद्धि हुई है? 13 गुनी वृद्धि हुई है। और वहीं वियतनाम के निर्यात में कितने गुने की वृद्धि हुई है? 23 गुनी वृद्धि हुई है। और अगर चीन के निर्यात के आकार की बात करें तो वह भारत के निर्यात आकार का 5 गुना है। और वियतनाम के निर्यात आकार की बात करें तो 1999 में वियतनाम का निर्यात आकार भारत के निर्यात आकार का महज 32% था, जो वर्तमान में भारतीय निर्यात आकार का लगभग 82% है, मतलब 82% है। अब जरा दूसरे मुद्दे की बात करते हैं, प्रतिस्पर्धा में कमी की। तो ये देखिए कि भारत का कुल निर्यात जो वित्तीय वर्ष 2011-12 में जीडीपी का लगभग 17% था, वहीं वित्तीय वर्ष 2019-20 में यह घटा और यह कितना हुआ? यह जीडीपी का लगभग 11% है। अब यहां पर सवाल यह है कि भारत के द्वारा आरसीईपी से हटने का जो निर्णय लिया गया, तो क्या इसकी कोई कीमत भारत को चुकानी पड़ेगी? तो विश्लेषकों का यह कहना है कि हो सकता है कि भारत को इसकी कीमत चुकानी पड़े। वह किस स्वरूप में, तो जरा देखिए। पहला कि भारत का द्विपक्षीय व्यापार प्रभावित होगा। वह कैसे? वह इस तरीके से कि अब आरसीईपी में जो शामिल देश हैं वो फिर अपने ब्लॉक से, मतलब आरसीईपी से बाहर वह आर्थिक समझौते नहीं करेंगे। और हमें यह पता है कि भारत का द्विपक्षीय व्यापार आरसीईपी में शामिल कई देशों के साथ है। वहीं दूसरी बात देखिए कि भारत के हाथ से दो बिलियन जनसंख्या वाला बाजार निकल गया है। और तीसरा देखिए कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और जापान का जो नेटवर्क जो क्वाड के कारण मजबूत हो रहा था वह भी प्रभावित हो सकता है। और अगर वर्तमान वैश्विक व्यापार एवं आरसीईपी दोनों को अगर हम एक साथ लेकर बात करें तो हमें यह पता है कि कोविड 19 महामारी के कारण वैश्विक व्यापार बुरी तरीके से प्रभावित हुआ है और यूरोप और अमेरिका में अब संक्रमण को नए सिरे से देखा जा रहा है और आशंका यह है कि वहां पर प्रतिबंध लग सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में क्या बात देखी जा रही है कि पूर्वी एशिया और प्रशांत सागरीय देश, जिसमें कि चीन, दक्षिण कोरिया, वियतनाम, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड शामिल हैं, इन देशों के द्वारा न केवल महामारी के प्रसार को सीमित किया गया बल्कि आर्थिक क्रियाकलाप को तेज करने के भी प्रयास किए जा रहे हैं। आरसीपी का यह जो समझौता इन देशों के बीच हुआ है, तो इसमें जो भी शामिल देश हैं उनके समक्ष एक नए अवसर देखे जा रहे हैं। वह नए अवसर है आर्थिक सुधार के रूप में, वह नए अवसर है रोजगार सृजन के रूप में, वह नए अवसर है क्षेत्रीय पूर्ति श्रृंखला मतलब सप्लाई चेन के रूप में और समावेशी विकास के रूप में। ऐसी स्थिति में भारत के समक्ष क्या विकल्प हो सकते हैं? तो आरसीईपी के प्रावधान के अनुसार अगर कोई देश आरसीईपी की सदस्यता को प्राप्त करना चाहता है तो उसके समक्ष 18 महीने का समय है। अब यहां महत्वपूर्ण यह बात है कि भारत आरसीईपी के मुख्य वार्ताकार देश के रूप में शामिल था, तो यह जो 18 महीने प्रतीक्षा समय की अनिवार्यता की बात की गई है तो यह भारत के लिए नहीं है। मतलब यह है कि भारत 18 महीने से पहले भी आरसीईपी में शामिल हो सकता है। वह इसलिए भी क्योंकि भारत अभी भी आरसीईपी में एक पर्यवेक्षक राष्ट्र के रूप में शामिल है। दूसरा विकल्प क्या हो सकता है? भारत फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो आरसीईपी में शामिल देश हैं उनके साथ तो करें ही करें, बल्कि नए देश के साथ भी भारत फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करे।
और अगर वर्तमान में हम भारत के व्यापार समझौते की बात करें तो भारत का व्यापार समझौता है आसियान के साथ, साउथ कोरिया और जापान के साथ। भारत की बातचीत चल रही है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के साथ और 2016 ईस्वी में भारत ने भूटान के साथ अपने व्यापारिक समझौते को रिन्यू किया था। और तीसरा विकल्प यहां पर यह है कि भारत अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के साथ जो द्विपक्षीय समझौते हैं उसको जल्द से जल्द पूरा करे। अब निष्कर्ष के रूप में हम क्या कर सकते हैं? निष्कर्षतः यहां पर यह बात कही जा सकती है कि भारत जब आरसीईपी से अलग होने का निर्णय ले रहा था तो तब से लेकर अब तक काफी परिवर्तन हो चुके हैं और यह परिवर्तन मुख्य रूप से दो रूप में है। पहला, कोविड 19 महामारी ने वैश्विक आर्थिक परिदृश्य को बदल दिया है और दूसरा, चीन के साथ अगर भारतीय संबंध की बात करें तो पहले की तुलना में अब यह संबंध ज्यादा खराब स्थिति में है। और चीन को आधार बनाना आरसीईपी से अलग करने का तो यह उचित नहीं है। यह इसलिए उचित नहीं है क्योंकि वियतनाम, फिलीपींस, जापान और ऑस्ट्रेलिया, अगर इन देशों के संबंधों की हम बात करें चीन के साथ तो इनके संबंध भी चीन के साथ अच्छे नहीं हैं, लेकिन इन देशों ने पारस्परिक आर्थिक लाभ को ज्यादा प्रमुखता दी क्योंकि दीर्घकाल में यही किसी राष्ट्रीय हित को पूरा करने में सक्षम हो सकता है। और राष्ट्रीय हित का मतलब यहां पर यह है कि यही आर्थिक हित को पोषित कर सकता है और जिस देश की आर्थिक स्थिति जितनी ज्यादा मजबूत होगी वैश्विक स्तर पर उसकी उतनी ही पूछ होगी। भारत में संरक्षणवादी लॉबी यूरोपीय संघ और अमेरिका, इन दोनों के साथ द्विपक्षीय व्यापार समझौते के मार्ग में बाधा उत्पन्न कर रहा है। और अगर एशिया प्रशांत और अफ्रीका अपने आंतरिक मुक्त व्यापार ब्लॉक में शामिल होते हैं तो फिर भारत अलग थलग पड़ जाएगा और इसका असर निर्यात और वृद्धि पर भी पड़ेगा। वर्तमान में भारत सरकार जिस आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम नीति पर बल दे रही है, अगर आत्मनिर्भरता संबंधी यह नीति आयात प्रतिस्थापन नीति का अनुसरण कर रही है तो यह बात याद रखिए कि यह मुक्त व्यापार का विकल्प कभी भी नहीं बन सकता। इस प्रकार इस संपादकीय के द्वारा हमने हालिया संपन्न हुए आरसीईपी समझौते पर चर्चा की। इससे संबंधित यह प्रश्न प्रश्न है, क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक साझेदारी के संदर्भ में भारत की स्थिति बताएं। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.